पुरी में आज से भगवान जगन्नाथ की विश्व प्रसिद्ध यात्रा शुरू होने जा रही है। जगन्नाथ जी बहन सुभद्रा और भाई बलराम के साथ निकलेंगे। अगले दिन सात बजकर नौ मिनट पर वह अपनी मौसी के घर जाएंगे, यानी गुंडीचा मंदिर, और नौ दिनों तक वहीं रुकेंगे। इसके बाद वापस जगन्नाथ मंदिर लौट आएंगे। यात्रा के लिए तीन भव्य रथ बनाए गए हैं। पहले रथ में भगवान जगन्नाथ, दूसरे रथ में बलराम, तीसरे रथ में सुभद्रा सवार होंगी। रथ बनाने के लिए खास तरह के आठ सौ चौरासी पेड़ों की लकड़ियों का इस्तेमाल होता है। पहले कट सोने की कुल्हाड़ी से किया जाता है। रथ बनाने वाले दिन एक बार ही सादा भोजन किया जाता है। वजह इस मंदिर की परंपरा और अनोखी संस्कृति। इसी के साथ आपको बता दें, गर्भगृह में भगवान जगन्नाथ, उनके भाई बलराम और बहन सुभद्रा की मूर्तियां हैं। सभी मूर्तियां लकड़ी की बनी होती हैं। यह पूजा के विधि विधान भी खास तरह का होता है। भगवान को नहलाया जाता है, वस्त्र पहनाए जाते हैं, सब्जियां काटनी शुरू हो जाती हैं, पानी लाना, सामान समेटना और इनको भोग लगाना ये आवश्यक कार्यों में शामिल होते हैं। काम के लिए हर एक व्यक्ति अपना सहयोग आगे बढ़ाता है। वह हर दिन उस काम को करेंगे और कोई दूसरा नहीं करेगा। मंदिर के पुजारी सूर्य नारायण शर्मा बताते हैं, सुबह भगवान उठने के बाद दंत मंजन करते हैं, उन्हें लकड़ी और कपूर दिया जाता है, फिर वह बिंब स्थान प्रस्थान करते हैं, यानी सात हाथ की दूरी से शीशों में अपना बिंब देखते हैं। वह शीशा सूर्य के प्रतीक होता है और मंत्रों से स्थापित किया जाता है। साल में एक बार बरसात के मौसम में भगवान प्रत्यक्ष स्नान भी करते हैं, यानी कि पानी से नहाते हैं। ऐसी मान्यता है कि जब वह पानी से नहाते हैं तो उन्हें बुखार आ जाता है। इसके बाद पंद्रह दिन तक वह आराम करते हैं। इस दौरान उनका दर्शन नहीं होता। पूजा की विधि भी बदल जाती है। उन्हें सिर्फ सफ़ेद फूल चढ़ाया जाता है और सफ़ेद कपड़े पहनाए जाते हैं। इसी के साथ इस जगन्नाथ रथ यात्रा में लाखों की संख्या में लोग जुटने वाले हैं। करीब 25 लाख लोगों की संख्या का अनुमान लगाया जा रहा है। सभी जगन्नाथ जी की सेवा में अनुकूल रहेंगे और इसी के साथ पूजा को धूमधाम से इस कार्य में जोड़ा जाएगा।